Sakhi Saheli.
SAKHI SAHELI सुनने वाली सभी सखियों सहेलियों को Neha Sharma.
और बुआ का नमस्कार नमस्कार, ढेर सारा प्यार, आशीर्वाद और जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ।
नमस्कार। बिल्कुल जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ तो हम सभी को देंगे और दही हांडी का उत्सव भी बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा है।
जी। <laughs> जोरों शोरों से चल रहा है और ये बहुत कुछ हमें संदेश दे जाता है। तो आपको क्या लगता है कि इसमें क्या क्या संदेश छुपा है? ये दही हांडी का जो उत्सव होता है, प्रदर्शन होता है या जिसे खेल कह सकते हैं, तो इसमें क्या लगता है कि आपको क्या क्या संदेश छुपा होगा?
हम्म।
भाई रेख नेहा बिटिया ने तो कागज़ कलम उठा लिया, लिखने लगी हैं, तो आप भी तैयार हो जाइए, हम पूछते रहेंगे, आप बताते रहिएगा।
<laughs> बिल्कुल।
लेकिन अभी तो हम बता दें, तुम कुछ बता दो कौन कौन सा दिन है आज?
बिल्कुल आज है अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस और नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी आज ही है।
हम्म। आज ही के दिन है और अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस जो है आज पहली बार मनाया जा रहा है, तो इसकी ढेर सारी बधाई।
हम्म। बिल्कुल और आज हम घूमने भी जाने वाले हैं बुआ जी।
कहाँ ले चल रही हो ये बताओ हमें।
आज हम जा रहे हैं कर्नाटक के हाले बीड़ू में या उसे हाले बीड़ भी कहा जाता है।
क्या बात है, बड़ा अनछुआ सा ये स्थान है, कम प्रसिद्ध है और क्या क्या है यहाँ पर ये देखेंगे।
हम्म।
कुछ कुछ तो मंदिर होंगे, कुछ कुछ संग्रहालय हैं, इन सब जगहों पर घूमेंगे।
जी बिल्कुल और जो दिन याद करना है सभी साथियों को वो है जन्माष्टमी की का दिन और जन्माष्टमी की यादें सब साझा करें क्या क्या यादें हैं क्या खाते थे।
और भी कुछ करना है आज? ओ हाँ। हम्म। हाँ, झांकी सजाई जाती थी, क्या खाते थे, किस तरह से आ, मतलब लोग बनाते मनाते भी हैं, कैसे लोगों के घर जाते थे दर्शन करने और वहाँ किस किस चीज़ का इंतज़ार रहता था, किसकी सबसे ज़्यादा सुंदर सजती थी झांकी और उसके लिए क्या क्या व्यवस्था करते थे पहले से।
हम्म। मनाते हैं किस तरह से। जी। हम्म।
और एक बात तो है, वो जो झालर लगाते थे ना, उसमें करंट लग जाता था <laughs> तो वो जो है वो बहुत ज़बरदस्त झटका लगता था, एक बार ज़रूर लगता था।
हाँ। हम्म हम्म। जी।
और हम लोग भी तो ज़मीन में ऐसे फैला देते थे पूरी झालर और एक बल्ब फ्यूज़ रहता था उसमें से और सबको टेस्ट करना होता था लाइन से, और वो करते करते <laughs> बड़ा झटका लगता था।
हाँ फिर आनंद भी आता था उसी का। हम्म ये तो बड़ा काम था।
खैर उसकी भी बातें करेंगे, लेकिन जो खुश रहने की बात आती है तो पुलिस सहयोग दिवस मनाने की ज़रूरत इसीलिए महसूस की गई कि सब कुछ अच्छा चले, है ना।
हम्म। बिल्कुल। हाँ और आज पहली बार अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया जा रहा है और संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के दौरान दिसंबर 2022 में ये निर्णय लिया गया कि हर साल 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया जाएगा और इस तारीख को चुनने का भी मुख्य कारण है बुआ जी।
हम्म। हम्म बिल्कुल है। इस आ, तुम ही बताओ भाई।
इसी दिन स्थापना हुई थी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी कि इंटरपोल की स्थापना और हुई थी सौवां स्थापना दिवस है उनका।
हाँ, इंटरपोल की स्थापना हुई थी
7 सितंबर 1923 को स्थापना हुई थी इंटरपोल की।
तो सौ साल हो गए।
जी बिल्कुल, और इसी उपलक्ष्य में ये दिन मनाने का फैसला लिया गया।
तो भाई इस ख़ास दिवस को मनाने के लिए पूरा घोषित कर दिया गया कि पुलिस सहयोग दिवस ही इसको नाम दे दिया जाए और हर वर्ष इसे मनाया जाए और ख़ास तौर इसका लक्ष्य है कि दुनिया में कानून की केंद्रीय भूमिका को उजागर किया जाए, आपराधिक जो गतिविधियाँ हैं उनको कम से कम किया जाए, संभव हो सके तो कम करते करते उसको रोक ही दिया जाए तो लोग सुरक्षित रहेंगे, खुश रहेंगे।
हम्म। जी।
पुलिस और अन्य कानूनी संस्थानों के बीच में जो है ना समन्वय भी बनना बहुत ज़रूरी है और वो सिर्फ ऐसा नहीं कि शहर के स्तर पर हो, देश के स्तर पर हो, ये प्रयास है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये सहयोग होगा, तभी एक शांत और कहना चाहिए सुकून भरा विश्व जो है वो स्थापित होगा, समाज स्थापित होगा।
बिल्कुल। हम्म हम्म। जी। हम्म। और आपको ये जानकर बड़ी खुशी होगी बुआ जी कि इस वर्ष की थीम क्या रखी गई है।
सच में? हम्म। क्या?
इस वर्ष की थीम है पुलिसिंग में महिलाएं, क्योंकि पिछले कुछ वर्षों से महिलाएं इस क्षेत्र में आगे बढ़ने लगी हैं और ये भी माना जा रहा है कि महिलाओं को बड़ी संख्या में पुलिसिंग के कार्यों में मौजूदगी अपनी दर्ज करानी चाहिए, तो इससे और भी बेहतर हो जाएगा सुरक्षा का जो कार्य है।
वाह! हम्म। जी, और भाई हमारी तो कॉलर ऊंची हो गई।
क्योंकि हम्म बिल्कुल।
जी हाँ, हमारी बिटिया बहुरिया सब इसमें जाएंगी और जो जाएंगी वो तो जाएंगी ही जाएंगी और जो नहीं जा सकती, जिनकी उम्र हो चुकी है, वो अपने बच्चों को भेजेंगी, अपनी बिटिया लोगों को भेजेंगी और अगर शादी करके बहुरिया भी आ चुकी है, अगर वो इच्छुक है तो उसे भी कोशिश करेंगे कि इस सेवा में भेजे।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और एक हमारे साथी ने लिखकर भेजा है कि पुलिस का सामाजिक समरसता बनाए रखने का महत्वपूर्ण दायित्व है।
हम्म
तो ये जो समरसता बनाने वाली बात है, जब हमारी बहनें उसमें होंगी तो हमें लगता है कि ये समरसता और अच्छे से बनेगी।
जी बिल्कुल।
इसके लिए पारस्परिक सौहार्दपूर्ण वातावरण और शांति व्यवस्था की आवश्यकता होती है। सुनियोजित शांति स्थापित करने में पुलिस का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही उद्देश्य की सामाजिक आवश्यकता को देखते हुए इस बल का सर्वप्रथम गठन किया गया। आज ऐसे ही गठबंधन का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जा रहा है। अपने उद्देश्यों की पूर्ति हेतु हम नमन करते हुए बधाई और ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं।
हम्म तो हम भी बधाई और शुभकामनाएं देते हैं। साथ ही हमारे एक साथी लिखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस 7 सितंबर को प्रतिवर्ष आयोजित संयुक्त राष्ट्र द्वारा मनाया जाता है।
जी।
ये इंटरपोल की स्थापना को मनाने और शांति, सुरक्षा और न्याय बनाए रखने में दुनिया भर में कानून प्रवर्तन की भूमिका को उजागर करने के लिए बनाया गया है। मानव इतिहास के अधिकांश समय के लिए विभिन्न देशों के कानूनी प्रशासन के बीच सहयोग अक्सर मामूली तौर पर मामूली मामलों के आधार पर आयोजित होता था।
हम्म।
दुनिया का पहला अंतर्राष्ट्रीय कानूनी प्रशासन सहयोग का पहला प्रयास था जो अठारह में स्थापित हुआ था और ये जर्मन राज्यों के पुलिस यूनियन था। इसमें विभिन्न जर्मन भाषी देशों के गुप्त पुलिस बलों को एक साथ लाने का कार्य किया गया था।
और हमारे हाँ, पूरी लगभग ऐसी ही जानकारी हमारे सभी साथियों ने दी है, तो सबका अलग अलग हम नहीं पढ़ते हैं, लेकिन हालांकि इन्होंने जैसे लिखा है कि पहले मनाया जाता रहा है, तो हालांकि इन्हीं साथी ने, इन्हीं श्रोता ने ये भी लिखा है कि ये पहली बार मनाया जा रहा है।
तो इतनी सारी जानकारी हमारे साथियों के पास होती है। जी। हम्म हम्म। जी।
तो ये बात स्पष्ट हो जाना चाहिए कि ये पहली बार मनाया जा रहा है क्योंकि 2022 में ही घोषणा हुई है, तो ये पहला वर्ष है।
जी।
तो इसके लिए ख़ास इसका स्वागत करते हैं, जो इसका उद्देश्य है उसे पूरे कर पूरे करने का प्रयास भी हम करेंगे, ये संकल्प लेते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, तो बुआ जी रखवालों की इतनी बातें हो गई, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके रखवाले हम भी बन सकते हैं।
हम्म। जी। जी। अरे लेकिन उसके पहले एक बात और बता दें कि जब हम बात कर रहे हैं तो हमारे साथी ये भी लिख रहे हैं कि पुलिस का केवल काम असामाजिक तत्वों को पकड़ना ही नहीं है, बल्कि ऐसे कई भी काम हैं जिन जिसको अनुशासन में रहकर हमने बहुत लोगों को सहयोग किया।
हम्म हम्म। जी।
जब भी कोई घटना घटित होती है तो सबसे पहले सहयोग के लिए पुलिस प्रशासन को ही लोग फ़ोन करके सूचित करते हैं और तुरंत घटनास्थल पर आने के लिए कहते हैं।
जी।
अगर कोई गंभीर हालत में ज़ख्मी है तो उसे तुरंत अस्पताल पहुंचाने का काम एक तरह से कर्तव्य के साथ साथ सहयोग करना नहीं होता है।
हम्म हम्म।
कभी कभी घरेलू गैस सिलेंडर की किल्लत हो जाने, दुकानों में अत्यधिक भीड़ हो जाने पर सभी लोगों को कतारबद्ध करना और गैस सिलेंडर का वितरण करना पुलिस सहयोग ही है। ऐसे आम ज़िंदगी में बहुत सारे मामले में आ, अपना कर्तव्य के साथ हर मसलों पर आम जनता का सहयोग करती है पुलिस। तो वाकई सही बात है, क्योंकि हम अक्सर ये सोचते हैं कि भाई जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तब हम देखेंगे, लेकिन <laughs> ये जो दायित्व तो पुलिस बल निभाता है उसको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए।
बिल्कुल सही बात इन्होंने कही। हम्म। हाँ। जी।
और ध्यान में रखने के लिए तुम कुछ और भी कह रही थी कि हम तो आकाश देखकर चलते हैं भैया।
हम्म। बिल्कुल हमें ध्यान में रखना चाहिए। हाँ, आकाश देख कर चलते हैं, पर आकाश में कई बार सितारे भी नज़र नहीं आते क्योंकि इतना प्रदूषण है। <laughs> कई बार इतना प्रदूषण धुएं से इतना भर जाता है आसमान कि कई बार हमें आसमान में सितारे नज़र नहीं आते।
जी।
चांद तो फिलहाल नज़र आ रहा है अभी तक।
तारे नज़र नहीं आते। हम्म। यही तो हम कह रहे हैं। वैसे आज ये बता दें कि आ, मतलब आ, ये नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जा रहा है, इसलिए हम बात करने जा रहे हैं।
जी।
लेकिन अभी हमारे किसी साथी ने जैसे ध्यान दिलाया कि हम लोग, हमारी उम्र के लोग थोड़ा सा चीज़ों को देखते थे और बड़े अच्छे तरीके से देखते थे, उसका विवेचन करते थे कि अच्छा ये रंग देखो, अगर चार रंग दिख रहा है हरा पत्तियों में तो कितना प्यारा रंग है, चारों अलग अलग रंग दिख रहे हैं, उसके पीछे टहनी दिख रही है, उस पर दूर कहीं पंछी भी दिख रहा है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
लेकिन अब क्या है कि क्योंकि हम ऐसे नज़रें ऊपर उठाकर देखते थे अपने आसपास, आज नहीं देख रहे हैं लोग, कहाँ देख रहे हैं बताओ?
हम्म। <laughs> मोबाइल स्क्रीन में देख रहे हैं, सारे रंग हाथों में लेकर चल रहे हैं, सारी दुनिया हाथों में लेकर चल रहे हैं, लेकिन हाँ, सिर्फ सिर झुका कर जी रहे हैं, सिर उठाकर जीना भूल चुके हैं।
जी। हम्म, ऐसा सोच रहे हैं लेकिन है नहीं। जी, इतनी विनम्रता नहीं होनी चाहिए क्योंकि जो नीला आकाश है वो दिखना चाहिए।
<laughs> जी। जी। हम्म।
और हम सब जानते हैं कि स्वच्छ वायु जो है जीवन के लिए उपयोगी है और सालों साल प्रदूषण के आंकड़ों को हम बढ़ाते ही जा रहे हैं, हर साल बढ़ाते जा रहे हैं ना।
जी। और इसका कई खामियाजा भी हमें भुगतना पड़ रहा है, जैसे कि श्वसन संक्रमण हो रहे हैं, फेफड़ों के कैंसर हो रहे हैं, हृदय रोग जैसी कई गंभीर बीमारियां अब पैर पसार चुकी हैं।
हम्म, बिल्कुल।
यूं भी सांस लेने में तकलीफ हो रही है, बहुत ही आम होती जा रही है चीज़ें।
कोरोना भी शायद इसीलिए इतनी जल्दी नहीं गया क्योंकि हम बहुत बुरी तरह से संक्रमित हो चुके हैं और प्रदूषण जो है वायु में पूरी तरह से फैल चुका है।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल। और वायु प्रदूषण से सिर्फ हमारा स्वास्थ्य ही प्रभावित नहीं होता है, बल्कि जलवायु, आर्थिक विकास और पर्यावरण पर भी इसका बुरा असर पड़ता है।
पड़ता है।
हाँ।
जबकि हम ऐसा सोचते हैं कि आर्थिक विकास हम करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, जबकि ये नहीं सोच रहे हैं कि ये अगर पर्यावरण प्रदूषित रहेगा तो ये आर्थिक विकास भी कहीं ना कहीं बाधित होगा और हो रहा है।
हम्म हम्म। जी, बिल्कुल।
जैसे कि अभी दो साल बिल्कुल हम सब घर बैठ गए और सब चीज़ें ठप हो गई।
हाँ।
तो इन सबको देखते हुए और सभी को जागरूक करने और वायु प्रदूषण के जो भी नकारात्मक परिणाम हैं, जो ख़राब परिणाम हैं, जो उसके दुष्परिणाम हैं, उन सबको हम सब के सामने लाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने का फैसला किया।
जी।
और भाई ये दो साल ज़्यादा बड़ा है, अभी जो हम दिवस मना रहे हैं, सेना सहयोग दिवस, अरे पुलिस सहयोग दिवस, क्योंकि ये 2020 से हम मना रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, तो इससे चार साल हो चुका है हमें मनाते मनाते और चौथी बार ये दिवस हम मना रहे हैं। 2020 में मनाए, 21, 22 और अब चौथी।
हाँ बीस में मनाया, इक्कीस, बाईस मतलब बाईस को उसे मनाया था, दो साल बाद वो आया।
हम्म, दो साल हमने वैसे भी कोरोना में गिनना बंद किया है।
हम्म गिनना बंद कर दिया, वो ज़ीरो पीरियड था।
जी। <laughs> जी बिल्कुल। और इस बार जब हम चौथी बार मना रहे हैं तो इसकी थीम रखी गई है टुगेदर फॉर क्लीन एयर, यानी कि स्वच्छ वायु के लिए एक साथ हम सभी आएँ और इसके अंतर्गत हम सब मिलकर वायु प्रदूषण को रोकने का प्रयास करें और इसके लिए जो भी हम कदम उठा सकते हैं वो उठाएं।
हम्म क्या बात है। हम्म
जैसे कि सबसे आम और जो कदम है वो है वृक्षारोपण।
हाँ।
हम एक एक वृक्ष अगर हम लगाते हैं तो इससे स्वच्छ वायु मिलती है हमें और बहुत सारे जो प्रदूषण करने वाले कारक हैं वो हाँ।
कम हो जाते हैं या यूँ कहें कि वायु प्रदूषित हो रही है लेकिन वृक्ष लगाने से वो शुद्ध भी होती रहेगी साथ साथ एक बात और है कि वृक्ष लगाएं, जो वृक्ष लगे हैं उनको सुरक्षित रखने की कोशिश करें, उनके बचाव का प्रयास करें।
जी। हम्म। जी।
हमारे जो वाहन हम जो चलाते हैं उनसे प्रदूषण कम से कम हो, इस बात का ख्याल रखें, है ना।
हम्म हम्म हम्म। जी, जैसे हम हाँ, इसी से भी अ, ये कार्बन डाइऑक्साइड और कई खतरनाक गैसें बाहर निकलती हैं और अगर वाहन है उसका इंजन पुराना हो गया तो उसे बदलिए और जो जो पहले के पारंपरिक ईंधन जो है कोयले, लकड़ी, इनका उपयोग कम किया जाए क्योंकि इनसे भी जो धुआं निकलता है उससे परेशानी हो जाती है।
एसी कम से कम चलाएं। जी। गैस निकलती है, हाँ। हाँ ना। जी। बिल्कुल होती है।
और इसके अलावा उद्योग जो हैं उन्हें शहरी क्षेत्रों से बाहर रखा जाए, उनकी चिमनियों की एक ऊंचाई निर्धारित है उस ऊंचाई पर ही उन्हें रखा जाए।
बाहर रखा जाए।
तो इस तरह के जो छोटे छोटे प्रयास हैं हमारी तरफ से हो सकते हैं जिनसे हम वायु प्रदूषण रोक सकते हैं।
जी हाँ। और बिल्कुल प्रदूषण रुक सकता है, बहुत हद तक कम हो सकता है। जैसे कि वाहन हम चौराहे पर रहते हैं तो बंद नहीं करते हैं, अगर दो मिनट का रोक है उसमें या ब्रेक है तो अंतराल अगर है तो नहीं रोकते हैं।
हम्म।
ये चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत छोटी छोटी पास की जगह पे जाना होता है, कम दूरी पर जाना होता है तो भी हम वाहन लेकर जाते हैं।
हम्म।
तो प्रयास करें इस तरह से आप भी स्वस्थ रहेंगे और हमारा वातावरण भी स्वस्थ रहेगा। तो ये जो नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है, इसको मनाने का जो उद्देश्य है वो कहीं ना कहीं पूरा होगा।
बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म, तो ये नीले नीले गगन के तले जब घूमने जाते हैं तो कितना आनंद आता है।
क्या बात है। जी।
जब भी हम पहाड़ों की ओर जाते हैं घूमने तो कितना साफ सुथरा आकाश लगता है, ऐसे लगता है बिना फिल्टर की फोटो खींच रहा।
हम्म। <laughs> बिल्कुल।
अभी के हिसाब से अगर हम बात करें तो।
जी हाँ, बिल्कुल। आज के भाषा में अगर हम बात करें, है ना?
हाँ जी, तो किसी तरह की कोई फिल्टर लगाने की ज़रूरत, हम भी अच्छे दिखते हैं वहाँ पहुँच के।
है ना?
हाँ, क्योंकि वहाँ का खान पान भी अच्छा होता है और फिर हम वहाँ जब थोड़ी कसरत भी हो जाती क्योंकि <laughs> पहाड़ी क्षेत्रों में जाएँगे तो आपको चलना ही पड़ता है।
एकदम चेहरा खिल जाता है। उसके अलावा एक बात और है कि आप जब शुद्ध वायु लेते हैं तो चेहरा भी निखर जाता है, खुश हो जाते हैं हम।
हम्म।
और उसके संग संग जो प्राकृतिक रोशनी है, चाहे वो चांदनी हो चाहे दिन की हो, वो इतनी स्वच्छ होती है कि कहते हैं ना कि चेहरे पे फोकस अच्छा आ जाता है, है ना?
हाँ। हम्म और बड़ा आनंद भी आता है। घूमने जाते हैं तो वैसे भी खुशी एक अलग ही रहती है तो उस खुशी की भी छटा अच्छी रहती है।
जी। अलग ही रहती है। बस खुशी की बात करोगे कि हाले बीड़ भी चलोगे?
हाँ हाले बीड़ जाएँगे बिल्कुल।
हाले बीड़ चलते हैं ना?
और कई बार बुआ जी ऐसा होता है जब हम कहीं घूमने जाते हैं तो हम सोचते हैं कि बड़ी बड़ी प्रसिद्ध जगहों का नाम याद करते हैं और यहीं जाना है घूमने।
हम्म।
अब वहाँ पहुँचते हैं तो पता चलता है कि यहाँ आसपास एक छोटा सा वो स्थान भी है जहाँ जाना चाहिए, एक महत्वपूर्ण जगह है वहाँ घूमना चाहिए, लेकिन समय नहीं रहता है क्योंकि हमने वैसे प्लानिंग की होती है।
हाँ। बिल्कुल पहले से योजना बनाते हैं, तैयारी के साथ जाते हैं।
हाँ।
अब तुम ही बताती हो कार्यक्रम में कि बिल्कुल तैयारी से जाएँ, बिल्कुल निश्चित कर लें कब जाना है, कब वापस आना है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मतलब अच्छा जाने की तैयारी कर लें और लौटते समय का ना सोचें, तब ये सब जगह घूम सकते हैं, जैसे हाले बीडू है ना।
नहीं, पहले से ही सोच लें कि कहाँ कहाँ जा सकते हैं और आसपास कैसी जगहें हैं तो जा सकते हैं।
जी।
तो ऐसी ही एक छोटी सी जगह ये हालेबीड़ू या हालेबीडू या हालेबीड़ इसे कहा जाता है और पुरातात्विक दृष्टि से बहुत समृद्ध है ये जगह।
जी। कर्नाटक के हसन ज़िले में स्थित छोटा सा शहर है। यहाँ मौजूद पुरातात्विक इमारतें इसे एक अलग ही महत्व देती हैं, इसीलिए आज ये शहर विश्व धरोहर में शामिल हो गया है। और बताओ हम लोग नाम भी नहीं जानते।
हम्म बिल्कुल।
हालेबीड़ के पास ही प्रसिद्ध शहर बेलूर भी है, जिसका नाम हमने सुना है। और ये दोनों शहर बारहवीं शताब्दी में होयस होयसला राजवंश की समृद्ध राजधानी हुआ करते थे।
जी।
उस समय हालेबीड़ को द्वार समुद्र के नाम से भी जाना जाता था। यह हमारे साथी ने भी जानकारी लिखकर भेजा है।
हाँ, बिल्कुल। और होयसला राजवंश ने यहाँ चालुक्य शैली और होयसला शैली में अलंकृत मंदिरों का निर्माण करवाया था। इस शैली में दीवारों की मूर्तियों, नक्काशीदार स्तंभ आदि का एक निर्माण हुआ है जो कि अलग ही खूबसूरती समेटे हुए है। और अगर हम हालेबीड़ की बात करें तो यहाँ घूमने के लिए सिर्फ एक दिन का समय ही पर्याप्त है।
हम्म।
और अगर आप मैसूर या बेंगलोर की यात्रा पर गए हैं तो एक दिन का समय आप यहाँ के लिए सुरक्षित रख सकते हैं, आराम से घूम सकते हैं।
रखिए बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर होयसालेश्वर मंदिर है। दो मंदिर हैं इसमें, होयला हो होयसालेश्वर है और दूसरा शांतलेश्वर मंदिर है।
जी।
इसका नाम राजा विष्णुवर्धन की रानी शांतला देवी के नाम पर रखा गया था। एक तारे की आकृति वाले चबूतरे पर ये मंदिर खड़े हैं और ये शिव मंदिर है और इसमें नंदी की दो विशाल मूर्तियां हैं और मंदिर के अंदर 108 स्तंभ जो हैं वो बनाए गए हैं।
जी। जी। और होयसालेश्वर मंदिर से सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पर है केदारेश्वर मंदिर और यहाँ लेटी हुई मुद्रा में नंदी की एक शानदार मूर्ति है।
हम्म। क्या बात है,
चिकने पत्थर के चबूतरे पर यह मंदिर बना हुआ है। होयसालेश्वर और केदारेश्वर मंदिरों में स्तंभों की नक्काशियां बिल्कुल अलग हैं। मंदिरों की दीवारों पर भगवान विष्णु, ब्रह्मा, महेश की आकृतियां बारीक नक्काशियों में नजर आती हैं।
क्या बात है। हमें लगता है नेहा ठीक कह रही हो एक दिन के लिए, लेकिन इसको दो दिन भी घूमा जा सकता है।
हम्म
जिस तरीके से आकृति है और नक्काशी है, देखा जा सकता है यहाँ पर।
हम्म।
क्योंकि महाभारत काल की कई घटनाओं को भी केदारेश्वर मंदिर में उकेरा गया है।
जी।
हाथी घोड़े जैसी कई आकृतियां हैं जो आपको मंत्रमुग्ध कर देती हैं, क्योंकि सारी नक्काशियां उस वक्त की की गई हैं जब इसके लिए आज के जैसे आसान उपकरण भी नहीं थे। तो होयसला वास्तुकला के तीन मंदिर विश्व धरोहर स्थल में स्थान रखते हैं, जिनमें हलेबीड़ का होयसालेश्वर मंदिर है, बेलूर का चिन्ना केशव मंदिर है और सोमनाथपुर का मंदिर शामिल है।
हम्म और होयसालेश्वर मंदिर और केदारेश्वर मंदिर के बीच में ही स्थित है बसदी हल्ली। ये एक जैन मंदिर है और इस परिसर में तीन जैन मंदिर स्थित हैं।
हम्म।
पार्श्वनाथ स्वामी का मंदिर है, आदिनाथ स्वामी का मंदिर है और शांतिनाथ स्वामी का मंदिर, तीनों ये मंदिर हैं, जिसमें पार्श्वनाथ स्वामी मंदिर की अगर हम बात करें, बारह खंभों की एक विशिष्ट संरचना यहाँ देखने मिलती है और पार्श्वनाथ स्वामी की काले पत्थरों से बनी चौदह फीट की प्रतिमा यहाँ है, जिसके ऊपर सात फन वाले सर्प सुशोभित हैं।
सुशोभित हैं।
जी।
तो वाकई देखने जैसी जगह है, यहाँ पर हम घूमते हैं।
हम्म हम्म बुआ जी कितना अच्छा लगता है ना जब कहीं घूमने चले जाओ, इतनी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ देखो।
<laughs> अब तुम बताओगी? हाँ, अब तुम बताओगी कि जाने का समय ये है, वो है, लेकिन ये नहीं बताओगी कि जब वहाँ जाएँ तो वो जब दीवारों पर अपने निशान जो हैं वो न छोड़ कर आएँ, है ना?
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ, क्योंकि वो देखने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, वो नक्काशियाँ भी अच्छी नक्काशियाँ तो सीख के जाएं, तो एक अपना अपनी तरफ से एक पत्थर लें और उसमें अच्छे से कुछ नक्काशी करें अपना नाम और फिर वहाँ छोड़ के आए पत्थर, लेकिन उसमें लिख के ना आए।
है ना? हाँ। हम्म। अच्छा। <laughs> वो ठीक है, या चाहें तो आप वहाँ पर अपनी कागज़ और कलम या कागज़ और पेंसिल लेके जाएँ, उनको अगर आप करते हैं चित्रकारी तो वहाँ बैठ के चित्रकारी करें और उसको लेकर आएँ तो अच्छा लगेगा, उसमें तिथि डाल दें कि हाँ भाई इस दिन हम गए थे।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म,
अच्छा, एक बात तो है जो हमने ये लिखकर कहा है, अपने साथियों से मंगवाया कि भाई लिखकर भेजिए कि दही हांडी में क्या संदेश मिलता है, वो अभी तक हमारे साथियों ने लिखकर नहीं भेजा है।
हाँ हाँ।
लेकिन सबसे पहले जो बात है वो ये है कि एक तो सौहार्दपूर्ण तरीके से एक सहयोग की भावना आती है और टीम की भावना जो होती है ना कि एक मिलकर जुट कर काम करना, उसमें नरम गरम सब होना पड़ता है।
जी। हम्म।
तो ये जो टीम की वाली भावना है वो इस खेल में हमें आ जाती है बड़ी आसानी से। ऐसी ही और भी बहुत सारी भावनाएं हैं।
बिल्कुल। और दूसरे को ऊपर ऊंचा उठाने की एक भावना भी इसमें आ सकती है ना बुआ जी, क्योंकि हम एक दूसरे को एक दूसरे के कंधे के ऊपर खुद चढ़ाते किसी और को, ताकि वो ऊंचाई पर जाए और एक जो फल है या लक्ष्य है वो हमें प्राप्त हो सके।
हम्म। जी। जी हाँ, उसे प्राप्त होता है, लेकिन नीचे वाले भी उतना ही खुश होते हैं और ऊपर ऊपर वाला भी ये समझता है कि जब नीचे वाला होगा तभी हम ऊपर पहुंच पाएंगे।
हम्म। जी। और बुआ जी वहाँ घूमते घूमते हम एक ही मंदिर में रुक गए हैं, आगे नहीं बढ़ रहे हैं।
अरे तो भाई इतना सुंदर है, देखो बारह खंबे तुमने बताया विशिष्ट संरचना, वो हम देख रहे हैं।
हाँ। जी।
चौदह फीट की प्रतिमा हो तो खूब देर तक उसको निहारना चाहिए, उसका आनंद लेना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
और जब कोई हमारे पास उपकरण नहीं था तब चौदह फीट ऊंची प्रतिमा बनाई गई, कैसे लोगों ने बनाया होगा, उसके टुकड़े आंखों में गिरे होंगे, तो ये सब सोचने वाली चीज़ है, उसका भी मज़ा लेना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
अब भाई हो सालेश्वर मंदिर जो है इससे आप थोड़ा आगे चलेंगे, आधे किलोमीटर की दूरी पर एक पुरातत्व संग्रहालय है।
हाँ।
1970 के दशक में बने इस संग्रहालय में हालेबीड़ और उसके आसपास के क्षेत्रों की ऐतिहासिक महत्व की तकरीबन 1500 से भी ज़्यादा मूर्तियाँ हैं और शिलालेख भी हैं।
हम्म। और यहाँ दो तरह की गैलरी हैं, जिसमें से एक तो है जो कांच से बंद गैलरी है, जिसमें जो ऐतिहासिक महत्व के बड़े सं, आरक्षित संग्रह देखे जा सकते हैं, और खुले संग्रहालय में आप देख सकते हैं नटराज, सरस्वती, श्री गणेश आदि की मूर्तियाँ आप देख सकते हैं, खुले में वो हैं, तो छूना तो उन्हें भी नहीं मिलता छूने, लेकिन फिर भी आप उन्हें देख सकते हैं।
जी। तो बिल्कुल नहीं, छूना नहीं चाहिए।
हाँ।
हाँ, जैसे मान लीजिए अगर वहाँ पर जो भी सुरक्षाकर्मी खड़े हैं उनकी नज़र हटी तो आप उसको चाहते हैं छूना तो न छुएँ।
हम्म।
और देखो ना कि अभी 1500 मूर्तियाँ हैं तो भाई इनको तो आराम आराम से देखा जाएगा।
बिल्कुल।
और चलते हैं 12 किलोमीटर की दूरी पर जहाँ पर है बेलवाड़ी। यहाँ वीर नारायण मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। ये भगवान विष्णु के तीन अलग अलग रूपों में समर्पित है। इसका निर्माण त्रिकुटा शैली में किया गया है, जिसमें पूर्व की ओर बीच में श्री वीर नारायण, उत्तर की ओर श्री वेणुगोपाल और दक्षिण में योग नरसिम्हा है। यहाँ से महाभारत काल की कुछ घटनाओं को भी जोड़ा जाता है।
बिल्कुल। और हालेबीड़ के आसपास के स्थानों की अगर हम बात करें तो पास में आप बेलूर जा सकते हैं, श्रवण बेलगुड़ा जा सकते हैं, जहाँ जैन तीर्थ स्थल है। बहुत ऊंची चढ़ाई है, लेकिन दूसरी सुविधाएं भी शायद अब शुरू हो चुकी हैं।
जी।
आसपास और भी कई ऐतिहासिक महत्व की जगह हैं और इन सभी जगहों पर जब आप जाते हैं तो एक गाइड ज़रूर आप ले लें, क्योंकि यहाँ के स्तंभों और दीवारों पर इतनी महत्वपूर्ण नक्काशियाँ हैं, इतनी छोटी छोटी मूर्तियाँ हैं कि आप देखेंगे आपको खूबसूरत तो लगेंगी, लेकिन आप अगर किसी गाइड के साथ जाते हैं और वो आपको बताते हुए चलते हैं कि क्या चीज़ है, किस तरह से बना हुआ है, तो आपको बहुत आनंद आता है।
जी। हम्म। खासियत क्या है? हाँ, या इसमें क्या अंतर है, किस शैली में बना है, तो आपकी जानकारी भी बढ़ती है।
हाँ।
और समय की जैसे तो हम बात कर रहे थे कि नेहा बिटिया बताएंगी, लेकिन हम बता देते हैं कि अक्टूबर से लेकर मार्च में कोई भी समय आप जा सकते हैं, तापमान अनुकूल रहेगा।
हम्म।
बारिश के बाद मंदिरों की शोभा बढ़ जाती है। हवाई मार्ग का चुनाव भी कर सकते हैं। आपको बेंगलोर, मैसूर, मैंगलोर में से किसी हवाई अड्डे को चुनना होगा आपको। बाद में टैक्सी या गाड़ी बुक करके जाइए और यात्रा का आनंद लीजिए।
हाँ, और अगर रेल मार्ग से आप जा रहे हैं तो सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन है हसन, जो कि हालेबीड़ से 32 किलोमीटर की दूरी पर है। बेंगलुरु से आप यहाँ रोज़ाना तकरीबन उनहत्तर ट्रेन है, मैसूर से 17 ट्रेन और मैंगलोर से करीब 13 ट्रेन है। तो स्टेशन से फिर आप टैक्सी या गाड़ी की सहायता से हालेबीड़ जा सकते हैं।
जा सकते हैं। और भाई बेंगलोर से ना काफ़ी और भी बढ़ गई हैं, उन्यासी ट्रेन हो गई हैं लगभग, और दस बीस और बढ़ गई होंगी तो नहीं पता।
हम्म हम्म हम्म
सड़क मार्ग भी जा सकते हैं, किराए वाली टैक्सी या अपनी गाड़ी से जाइए। बेंगलोर से 210 किलोमीटर की दूरी है। मैसूर से यही करीब 140 से 150 किलोमीटर, मैंगलोर से 155 किलोमीटर।
लेकिन भाई जैसे भी अगर आप जा चाह जहाँ चाह वहाँ राह जाइए, ये जो खूबसूरत नक्काशी जो हमारे पुराने कारीगरों ने बनाई है उसका नमूना देखिए वहाँ पर।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल और बहुत ज़्यादा समय अगर आपके पास नहीं भी है तो आप एक दो घंटे में जल्दी जल्दी भी जो ज़रूरी ज़रूरी जगह लगती है आपको वो देख लीजिए।
जी। हम्म। पता नहीं तुम भाग क्यों रही हो, हमें नहीं समझ में आ रहा है।
क्योंकि कई बार अगर हम वहाँ का समय लेकर नहीं गए हैं साथ तो भी छोड़ के मत आइए देख लीजिए।
हाँ। देख लीजिए ज़रूर और अगली बार हाँ नहीं अभी तो देख लीजिए और फिर वहीं पर संकल्प कीजिए कि अगली बार आएंगे तो इत्मीनान से एक एक चीज़ को देखेंगे, गाइड के साथ घूमेंगे, वहाँ की तस्वीरें लेंगे और यादें अपने साथ लेकर आएंगे और हमारे साथ साझा करेंगे।
हाँ ऐसा मत सोचिए कि अगली बार आएँगे। हाँ। जी। हम्म। हम्म तो बुआ जी ऐसे ही तितली की तरह उड़ते हुए चले जाएं ऐसा लगता है। सारी जगह घूम लें।
जी बिल्कुल।
अगर तितली होते तो दही हांडी के लिए चढ़ना ही नहीं पड़ता ना।
तो ऊपर बस उस पर बैठी ही रह जाती, फोड़ नहीं पाती, उसके अंदर जो चीज़ है वो मिल नहीं पाती, ये भी तो सोचो।
सीधे सीधे हांडी के अंदर। ऊपर से ऊपर से नज़ारा।
नज़ारा बस देखती रहती है और सोचती कि अच्छा आओ चढ़ो चढ़ो।
बिल्कुल।
वैसे हमारे एक साथी ने जो लिखा है कि इसका उद्देश्य क्या है या उससे क्या सबक मिलता है, इन्होंने लिखा है हमें प्रेरित होने और अगले लक्ष्य के लिए खुद को तैयार करने के लिए छोटे छोटे तरीकों से सफलता का जश्न मनाने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
भगवान कृष्ण को बचपन में दूध से बने उत्पाद इतने पसंद थे कि वे न केवल अपने घर से बल्कि पड़ोसियों से भी चोरी करते थे, इसलिए भी दही हांडी उत्सव मनाया जाता है। ये इन्होंने लिखा है।
हम्म।
और दही हांडी के लिए फिर वही जैसे तुमने बताया कि ऊपर पहुंचते हैं, लेकिन नीचे वाले का भी उतना ही सम्मान रहता है कि ये ना होते तो हम ऊपर कैसे पहुंचते, और ऊपर वाला भी खुश होता है, नीचे वाला इस बात से खुश होता है कि हमने इसे ऊपर तक लक्ष्य तक पहुंचा दिया।
जी। हम्म। जी।
तो एक दूसरे की खुशी में खुश होने का भी इसमें उद्देश्य है कि हम कैसे खुश हों और एक दूसरे की मदद करें।
हम्म। और हमारे बहुत से साथियों ने जन्माष्टमी की यादें साझा की हैं।
हाँ,
और यादें मतलब कुछ की तो एकदम ताज़ा ताज़ा यादें, आज सुबह की यादें।
आज सुबह की ना, हाँ बड़ी प्यारी है,
जी, हमारे साथी कह रहे हैं कि बचपन का तो नहीं परंतु आज सुबह का वर्णन बताती हूँ। आज हम प्रातःकाल इस्कॉन मंदिर पहुंचे। रिमझिम बारिश में वहां जाकर क्या देखते हैं कि मंदिर के पट बंद हैं और भक्तों की भीड़, सभी के मुख पर कृष्ण नाम। लगभग दस मिनट बाद पट खुले, गर्भगृह का अलौकिक नज़ारा, सब एक टक निहारते रहे। राधा कृष्ण से नजर ही नहीं हट रही थी। मन एकदम कृष्णमय हो गया। उस बीच एक छोटा सा बच्चा कृष्ण रूप में दिखा, आनंद दोगुना हो गया और अनायास मैं बोल पड़ी, ये देखो कृष्ण।
क्या बात है।
हाँ, आज तो बहुत छोटे छोटे बच्चे सब कृष्ण बनकर घूम रहे हैं।
जी, तो हमारे साथी सब पहुंच गए बचपन में।
और हम्म
ये तो आज की बात है, ताज़ा बात है। और हमारे एक साथी ये भी लिख रहे हैं कि बचपन के अधिकतर जन्माष्टमी का पर्व हमने हॉस्टल में ही मनाया। बहुत सारे बच्चे मिलकर झांकी बनाते थे और पूरा हॉस्टल सजाते थे। रात को मटकी फोड़ने का कार्यक्रम और आरती किया करते थे। बचपन की बहुत सारी यादें ताज़ा हो गई।
हम्म हर जन्माष्टमी पर ये यादें इन्हें ताज़ा होती होंगी।
जी।
और हमारे एक साथी कह रहे हैं, हमें याद है बचपन की वो यादें जब कृष्ण जन्माष्टमी पर बाज बाजारों में तरह तरह के कृष्ण जी के खिलौने के रूप में मिलने लगते थे। झालर, कुमकुम तरह तरह के नकली फूलों के गुलदस्ते आदि मिलने लगते थे। हम लोग बचपन में बुरादे को कई रंगों में कई रंग में रंगते थे, उससे फर्श पर फैलाकर तरह तरह से सजाते थे। बहुत जोश रहता था। हम लोग बचपन में कृष्ण जी की हर लीला को दर्शाते हुए तरह तरह के खिलौने से झांकी सजाते थे। हम लोगों को गाने का शौक था। मोहल्ले की लड़कियां आ जाती थीं, मेरी चाची आती थी, ढोलक मंजीरे के साथ कृष्ण जी के भजन गाते थे। वो दिन अब बहुत याद आते हैं।
हम्म और यही बात हमारे एक साथी और भी कह रहे हैं कि बचपन में जन्माष्टमी मनाने का बहुत उत्साह रहता था। जन्माष्टमी आने से पहले ही भगवान के श्रृंगार का सामान, मुकुट, पोशाकें और झांकी की तैयारी कर ली जाती थी। जन्माष्टमी के दिन संध्या आरती के पश्चात हम सब मंदिरों में झांकी देखने जाया करते थे। जाते तो अभी हैं झांकी देखने की, लेकिन अब मंदिर में बाल गोपालों की भीड़ रहती है। नन्हे नन्हे राधा कृष्ण बने हुए बच्चों का उत्साह देखते ही बनता है।
हम्म हमारे साथी ने आगे लिखा था कि शादी के बाद जब मेरी बड़ी लड़की तीन महीने की थी तो उसको सजाकर अपने घर की झांकी में झूले पर लिटा दिया था।
हम्म। अच्छा।
मेरे ससुराल वालों ने वो फ़ोटो मेरे ससुराल वालों के पास वो फ़ोटो आज भी है और उसके बच्चों को दिखाया तो उनको भी बहुत मज़ा आया अपनी मम्मी की फ़ोटो देखकर। बहुत सुंदर फ़ोटो। तो सालों साल यादें रह जाती हैं।
जी हाँ, बिल्कुल रह जाती हैं। किसी ने स्कूल में मनाया, किसी ने हॉस्टल में बनाया।
हम्म।
हमारे साथी लिखते हैं कि हमारे प्राइमरी स्कूल की तरफ से इंदौर के गांधी हॉल में कृष्ण और राधा पर डांस किया था। मेरी सहेली जो गोरी और सुंदर थी वो राधा और हम सांवले से कृष्ण, बहुत सुंदर डांस था। आज भी याद है कृष्ण कहाँ नहीं है। महसूस तो करो, आदि और अंत कण कण में कृष्ण है। आदि और अनंत कण कण में कृष्ण। आप सभी को जन्माष्टमी महोत्सव की बधाई। लेकिन भाई इस संदेश में एक बात हमें अच्छी नहीं लगी।
क्या?
ये इन्होंने लिख दिया कि मेरी सहेली जो गोरी और सुंदर थी। तो गोरी तो ठीक है, रंग है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि ये सुंदर थी।
हम्म। नहीं, लेकिन वो भी सुंदर थी और आप भी सुंदर थे क्योंकि देखिए कृष्ण ने इसलिए भी शायद कृष्ण का सांवले रूप को इतना अपनाया जाता है आज।
सांवला रंग ही तो हाँ, यही तो हम कह रहे हैं। सांवला रंग लिया, हम्म, महत्व दिया जाता है।
आज के दिन तो ख़ास तौर पर ये बात हम कह सकते हैं क्योंकि आज तो उन्हीं का दिन ही है कि उनकी तलाश की जाती है और बल्कि कृष्ण बनते हैं तो थोड़ा सा रंग गहरा कर भी दिया जाता है ताकि वो उनकी जैसे दिखें, अच्छे लगें और वो एक चमक भी होती है थोड़े गहरे रंग में एक।
तलाश की जाती है, जी। करना ही पड़ता है, जी। तो हाँ, सांवले रंग की जो त्वचा में जो चमक होती है वो उसकी अपनी खूबसूरती होती है, वो जो नमक होता है वो अलग खूबसूरत होता है।
हाँ। जी। बुआ जी, एक बहुत ही अच्छा मैसेज हमारे साथी ने भेजा है।
हम्म।
वो कह रहे हैं कि जन्माष्टमी की यादें तो बहुत सारी हैं, पर बचपन की यादें इतनी सुहानी कोई भी यादें नहीं होती।
हम्म।
क्या पहले से तैयारी चलती थी कॉलोनी में तो भव्य तैयारी चलती थी, जिसे कन्हैया जी का डोला बोला जाता था। माँ घर में भी करती थी, उपवास की बात ही करनी शायद।
हम्म।
बांस के सूप को रंग कर उसका झूला बनाया जाता था, उसी में भगवान की फोटो रखी जाती थी, एक खीरा रखा जाता था, खीरे में भगवान का जन्म होता था।
जी।
धनिया की पंजीरी, सिंघाड़े का आटे का हलवा, साबूदाने की खीर। हम भी सारा दिन फल खाकर रहते थे। माँ शाम को ही हम लोगों को सुला देती थी। जब ढोलक की थाप पर भजन और सोहर सुनाई देता था तो हमें उठाया जाता था कि कन्हैया जी का जन्म हुआ है। तो एक सोहर भी इन्होंने शेयर किया है जो उनकी नानी गाती थी। पर बुआ जी अगर आप गा दें या आप बता दें।
बहुत सुंदर। गाएँगे तो नहीं, लेकिन हाँ, इसके बोल वाकई बड़े अच्छे हैं।
<laughs> जी।
एक मास दुई तीन मास बितले, चौथी मास में गर्भ गर्भ भुजाई हो रामा। नवा मास जो बीते ले कान्हा जन्म लेहले हो रामा। हथवा के खुलल हथकड़िया पैरवा के जंजीरवा हो रामा। भादों के भयावन अंधेरिया पार करी कैसे लहरिया हो रामा। ये उनका भय है कि भादों के भयावन अंधेरिया पार करी कई कैसे लहरिया हो रामा।
हम्म
चरण लटकाई जब दिहले त सुतले लहरिया हो रामा। वासुदेव डाल दिल दिलहन जसोदा के कुरवा, वासुदेव डाल दिहलन जसोदा के कुरवा ललनवा हो रामा। महल में भैले अंजोरवा हो बजा रे बधैया हो रामा, बजा ले बधैया हो रामा। तो महल में किस तरह से अंजोरा यानी सुबह हो गई और बधाइयाँ बजने लगीं।
हम्म
तो कितना सुंदर वर्णन और किस तरीके का सोहर उस समय चलता था।
जी।
अभी भी हमारे बहुत सारे साथी बहुत सारी जगहों पर गाते होंगे, बजाते होंगे ज़रूर, लेकिन इस तरीके के सोहर की बात ही और थी, है ना?
हम्म बिल्कुल। और हमारे साथियों ने बहुत सी बातें भी भेजी हैं। वो कहते हैं कि बचपन में जन्माष्टमी मनाने का बहुत उत्साह रहा करता था।
हम्म। जी।
जन्माष्टमी आने से पहले ही भगवान के श्रृंगार का सामान, मुकुट, पोशाकें और झांकी की तैयारी कर ली जाती थी। जन्माष्टमी के दिन संध्या आरती के पश्चात हम सब मंदिरों में झांकी देखने जाया करते थे। जाते तो अभी भी हैं झांकी देखने, लेकिन अब मंदिरों में बाल गोपालों की भीड़ रहती है।
हम्म।
नन्हे नन्हे राधा कृष्ण बने हुए बच्चों का उत्साह देखते ही बनता है, ऐसा ये कह रहे हैं।
बिल्कुल सही बात है और देखते तो बनता ही है।
हम्म।
अच्छा लगता है कि खुशियाँ और उत्साह जब मौका मिले तो हो लेना चाहिए, कर लेना चाहिए, खुशियाँ मना लेनी चाहिए।
हम्म और एक हमारे साथी तो बिल्कुल हमारी बातें करें, हमारे एकदम <laughs> टीम के ऐसा हम कह सकते हैं।
हम्म।
वो कह रहे हैं कि हमें याद है जब 12 बजे कृष्ण जन्म के बाद चरणामृत और पंजीरी के साथ मेवे फल का बेसब्री से इंतज़ार करते थे, तो ऐसा इंतज़ार तो हमें भी रहा करता है।
हाँ। हम्म। तो भाई रहता ही है। और ये भी लिख रहे हैं कि मुझे भी श्री कृष्ण जन्माष्टमी का वो दिन याद आता है। उस दिन शाम को हमारे गांव में मंदिर में भजन कीर्तन का प्रोग्राम था। रात्रि को महिला और पुरुष और हम सब बच्चे उस दिन मंदिर में गए थे, लेकिन उस दिन मंदिर में जाने से पहले गीत श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर बजने लगा था।
हम्म
वृंदावन का कृष्ण कन्हैया सबकी आँखों का तारा। और पिताजी खेत से आए थे तो उन्होंने उसी समय बहुत सारी बातें हमसे कही और ये याद कर रहे हैं कि किस तरह से खेत में वर्षा आई थी, वो खेत के मतीरे ककड़ी लेकर आए थे। पर उस दिन से ये गीत यादों में बस गया। जब भी कृष्ण जन्माष्टमी का दिन आता है या फिर ये गीत बजता है तो मुझे वो समय याद आ जाता है कि किस तरह से पिताजी ककड़ी और ये सब लेकर आए थे खेत से।
हम्म हम्म
तो एक होता है ना कि एक पिता के आँख का भाव उस समय का जो होता है, या कुछ मतलब कुछ समय ऐसे होते हैं कि बिल्कुल उसका चित्र सा बन जाता है और वो हमारे दिमाग में बिल्कुल चिपक सा जाता है।
जी।
और जब भी हम खुश होते हैं या ऐसे मौके आते हैं तो हम उसे एक बार फिर से फिल्म की तरह देख लेते हैं, है ना?
हम्म। बिल्कुल। और हमारे एक साथी कह रहे हैं कि जन्माष्टमी की सबको बधाई वो दे रहे हैं पहले, और कह रहे हैं जब हम छोटे थे तो मंदिर में भगवान का जन्म पर्व मनाने के लिए पूरे शहर के लोग आ जाते और स्टेज में बोलते और अच्छा लगता।
हम्म।
और फिर मेरे बड़े भाई घर में सत्संग करते, हम सब बच्चे मिलकर श्री राधे गोविंदा का कीर्तन करते, प्रसाद बांटते और फिर मेरे भाई भगवान की पालकी टायर लगाकर बनाते और फिर पूरे गांव में घूमते हम बच्चे पीछे पीछे नारे लगाते, हाथी घोड़ा पालकी, जय कन्हैया लाल की।
क्या हाँ। जय कन्हैया लाल की।
फिर पालकी घर छोड़कर प्रसाद लेकर सब बच्चे अपने अपने घर चले जाते। सच में वो दिन भी क्या दिन थे। तो ऐसे दिनों की यादें ताज़ा होती हैं इसी तरह से जब त्योहार हम मनाते हैं लोगों के साथ।
बिल्कुल। जी हाँ, बिल्कुल मनाते हैं।
हम्म।
तो भई अभी भी मनाइए, बस ये है कि हो सकता है कि अब आप टायर पर ना झूला बना पाएँ, लेकिन जैसे भी बनाइए, बनाइए।
हाँ।
पंजीरी तो हमारे सभी साथियों को याद आ रही है, चरणामृत भी बता रहे हैं कि जब चरणामृत मिलता था तो उसका मज़ा ही अलग था, है ना?
हाँ, और रात में मिलता था ना, रात में आमतौर पर मंदिर बंद होते हैं और ये एक महाशिवरात्रि, जन्माष्टमी, इस तरह के कुछ पर्व होते हैं जिसमें रात में मंदिर खुलते हैं, तो ऐसा लगता था कि रात में हम मंदिर जा रहे हैं।
हाँ। ख़ास। हुँ। जी।
वो एक अलग ही आनंद होता है कि रात में मंदिर जा रहे हैं। और जब खीरे में से जो हमारे साथी कह रहे खीरे में से जब लड्डू गोपाल बाहर निकलते तो एक अलग ही चमत्कार लगता था।
हाँ। वो बहुत चमत्कार।
बचपन में तो बड़ा चमत्कार लगता था ये।
हुँ। और अभी भी लगता है कि ये क्यों ऐसे मनाया जाता है, ये तो समझ में नहीं आया।
हम्म।
अ, खीरे के दाम बहुत बढ़ जा बढ़ जाते हैं। अच्छा उसको भी एक बात और है कि हमेशा से एक बड़ा बड़े से बड़ा खीरा रखा जाता था। लड्डू गोपाल जी की कोशिश की जाती है कि बड़े छोटे वाले रखे जाएँ और उसको चौकोर काट के उसके अंदर रख दिया जाता था।
हम्म। हाँ।
कौन बाँधता था, फिर उसमें कलावा बाँध देते थे, मतलब हाँ।
वो पहले तो झूला खाली होता था, फिर अचानक से वो झूले में आ जाते थे तो एक चमत्कार वो होता था।
जी। <laughs> जी।
फिर उसके बाद 12 बजे के बाद वो बाहर आ जाते थे, <laughs> वो एक नया चमत्कार होता था। फिर जब पंजीरी वंजीरी मिलती थी तो इन सब चीज़ों से मन थोड़ा अलग हट जाता था।
जी। अलग हट जाता था और नटखट कन्हैया का इंतज़ार हम सभी करते थे, तो सुंदर लगता था पालने हाँ।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन अब वक्त ऐसा आ चुका है कि हम कार्यक्रम से इजाज़त लेते हैं, क्योंकि कार्यक्रम में एक अंतराल का वक्त है, लेकिन हम उससे पहले लेते हैं इजाज़त। स्वीकार कीजिए Neha Sharma.
और बुआ का नमस्कार।
नमस्कार।
विविध भारती।